हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो चलिए करंट अफेयर को स्टार्ट करते हैं आज की तारीख के। तो पहला क्वेश्चन है, which Indian intelligence agency has joined Interpol? Interpol को ज्वाइन करने वाली कौन सी भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी है जो उसकी दसवीं मेंबर बनी है ग्लोबल एकेडमिक नेटवर्क के अंदर? तो आंसर हो जाएगा बच्चों सीबीआई। सीबीआई कहाँ गई है? इंटरपोल के अंदर। तो इंटरपोल ग्लोबल नेटवर्क है क्या, ये देख लीजिए। ये एक प्रोजेक्ट है जिसके तहत इंटरपोल जो कानून बनाता है पूरे वर्ल्ड को गाइडेंस देने के लिए, वहाँ पर 2019 में इसको स्टार्ट किया गया था ताकि वर्ल्ड लेवल पर किसी भी क्रिमिनल को पकड़ना हो तो एक नेटवर्क के अंतर्गत उसको सभी हेल्प करें। इंटरपोल की बात करें तो इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी जो स्थापना है 1923 में हुई थी। हेडक्वार्टर लियोन में है, फ्रांस के अंदर। अध्यक्ष इसके अहमद नासर अली हैं और टोटल जो इसके मेंबर हैं वो 195 है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which country has announced the launch of BRICS startup forum? BRICS जितने भी देश हैं वो एक नए उद्योगों को शुरू करने के लिए एक स्टार्टअप फोरम तैयार कर रहे हैं। उसमें किसने इसको स्टार्ट किया है? तो भारत ने इसको स्टार्ट किया। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ब्रिक्स की अगर मैं बात करूं तो ब्रिक्स में पांच देश आते हैं। पहले ये ब्रिक हुआ करता था, लेकिन 2010 में दक्षिण अफ्रीका इसमें शामिल हो गया, जिसके बाद इसे ब्रिक्स नाम से जाना जाता है। ब्रिक्स की स्थापना 2006 में हुई थी। फर्स्ट ब्रिक्स, लेकिन फर्स्ट जो ब्रिक्स मीटिंग हुई थी फर्स्ट, वो 2009 में हुई थी। हेडक्वार्टर शंघाई चीन में है इसका, और जो मेंबर हैं वो ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका है। तीसरा क्वेश्चन है, इसरो ने नया स्पेस पोर्ट जहां से लॉन्च किए जाते हैं रॉकेट, वो बनाने की बात कही है, सेटअप कर लिया गया है। स्मॉल सैटेलाइट वहां से छोड़ी जाएंगी। तो कहाँ से छोड़ी जाएंगी? तो कुलशेखरपट्टिनम, कुलशेखरपट्टिनम तमिलनाडु की एक क्षेत्र है, जगह है, वहाँ से ही छोड़ा जाएगा। तेईस सौ एकड़ भूमि को वहाँ पर लिया गया है। श्रीहरिकोटा जो है वो इसरो का पहला लॉन्च पोर्ट है, ये ज़्यादातर वहीं से छोड़े जाते हैं रॉकेट्स। चौथा क्वेश्चन है, इंटरनेशनल यूथ डे 2023 कब मनाया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा 12 अगस्त को मनाया गया। इस साल की जो थीम थी वो थी green skill for youth towards a sustainable world. पांचवा क्वेश्चन है, कौन सी एयरलाइन कंपनी है जिसने अपना नया लोगो द विस्टा नाम से लॉन्च किया है? तो विस्टा नाम से नया लोगो एयर इंडिया ने लॉन्च किया है। एयर इंडिया की बात करूं तो 1932 में भारत में बनी सबसे पहली एयरलाइन है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। संस्थापक जो हैं वो जहांगीर रतनगिरी दादा भाई रतन टाटा जो हैं उनके द्वारा चलाया गया है। इसके सीईओ कैंपबेल विल्सन हैं और अध्यक्ष जो हैं वो एस चंद्रशेखर हैं। नेक्स्ट है, where have archaeologist discovered a crystal quartz weight unit belong to Sangam period. Sangam काल का एक क्रिस्टल मिला है क्रिस्टल क्वार्ट्स के नाम से आर्कियोलॉजिस्ट को।
पुरातत्विकों कहाँ पर मिला गया? तो खिलाड़ी तमिलनाडु के अंदर ही मिला है। संगम युग एंशंट तमिलनाडु में काफ़ी प्रसिद्ध रहा है, जहाँ पर तीसरी बीसी, थर्ड बीसी से लेकर थर्ड ईडी के बीच में ये समय माना जाता है, जहाँ पर कवि जो इकट्ठे हुए थे और कवियों ने सभाएं की थी, जिसको संगम युग से हम जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, एसबीआई के नए MD CEO SBI life insurance के कौन बने हैं? तो अमित झिंगरन बने। एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी 2001 में बनी थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और इसकी जो फंडामेंटल बॉडी है वो भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई। आठवां क्वेश्चन है, who has launch the Har Ghar Tiranga motorcycle Yatra from Pragati Maidan to the occasion of Independence Day 2023? तो जगदीप धनखड़ जो उपराष्ट्रपति हैं हमारे देश के, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। सेबी ने टाइम जो है आईपीओ लिस्टिंग का वो छः दिन से घटाकर तीन दिन तक कर दिया है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। जब भी कोई कंपनी अपने शेयर मार्केट में उतारती है ताकि लोग अपना पैसा लगा के उन उस कंपनी में हिस्सेदारी करें, उसे आईपीओ लिस्टिंग कहते हैं। पहले इसके लिए दिए जाते थे छः दिन, अब इसके लिए तीन दिन दिए जाएंगे। ठीक है, टी प्लस सिक्स बोलते थे इसको, अब इसको टी प्लस थ्री का निर्णय लिया गया है। दसवां क्वेश्चन है, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो है मनसुख मांडवीय, उन्होंने टारगेट सेट किया है लिम्फेटिक फिलरेसिस को इंडिया में 2027 तक ख़त्म करने का। Option number D. Lymphatic filariasis क्या होता है? ये आपके लिम्स जो होते हैं, ब्लड के अंदर जो लिम्फेटिक मटेरियल होता है उसके अंदर होने वाला एक रोग है जो ये फैलता है। इसको हटाने के लिए इन्होंने 2027 तक का फैसला लिया है। वर्ल्ड एलिफेंट डे 2023 12 अगस्त को मनाया जाता है। हाथियों की रक्षा करना इसका उद्देश्य है। इस बार की थीम जो है वो ending the illegal wildlife trade, ending the illegal wildlife trade. बारहवां क्वेश्चन है, कौन बना है पहला पिंक स्टेशन भोसवाल डिवीज़न का जो कि केवल महिलाओं के द्वारा संभाला जाएगा? तो राइट आंसर है new Amravati railway station Maharashtra. Option number D इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, प्लक कंपनी की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो करीना कपूर खान जो है वो इसकी बनी। ये मतलब काफ़ी हाइजीनिक वे में प्रचार करती हैं प्लक जो है, काफ़ी ब्रांड न्यू कंपनी। चौदहवें क्वेश्चन की बात करें, आरबीआई ने वन टाइम पेमेंट की जो लिमिट है यूपीआई लाइट ऐप के अंदर वो दो सौ रुपये से कितनी बढ़ा दी है? तो ये पाँच सौ रुपये बढ़ा दी गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है mapping Tibet exhibition. Mapping Tibet exhibition 2023 Dharamshala के अंदर आयोजित किया गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धर्मशाला। सोलहवां क्वेश्चन, कौन सी स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जिसने मोबाइल फ़ोन क्लासरूम में बंद कर दिए हैं 2023 अगस्त से? तो दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट है, किसे ऑनर किया गया है tech startup of the year award तेरहवें एनुअल एंटरप्रेन्योर इंडियन अवार्ड्स 2023 के अंदर? तो जियो हैप्टिक को ये लॉन्च ये दिया गया है। टेक स्टार्टअप मतलब इसी साल स्टार्ट हुआ ये, तो बहुत ही अच्छा इसने रिजल्ट दिया है, इसलिए इसको ये अवार्ड दिया गया है। अठारहवां क्वेश्चन है, second edition of India startup festival कहाँ पर हुआ? तो बेंगलोर के अंदर ये हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारतीय इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक पॉलिसी ने किस स्टेट के साथ मिलकर एक नॉलेज पार्टनरशिप स्टार्ट की, मतलब कि उन दोनों के साथ भारतीय और वो हेल्प करेंगे उस स्टेट की, तो गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। गोवा और Bharatiya institute of public policy education को बढ़ावा देंगे। नेक्स्ट है, बीसीसीआई ने पाँच सालों में 2017 से 2021 के बीच में कितना सरप्लस, कितना अधिशेष अर्जित किया है? तो 1.5 billion dollar, option number D इसका correct. BCCI cricket council board of India है। कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है आपको बीसीसीआई का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है। देखते हैं कितने बच्चे बता पाते हैं। Scientist from which country has discovered skull, एक अननोन स्पीसीज ऑफ ह्यूमन है, उसका एक स्कल खोपड़ी मिली है साइंटिस्ट को, जो कि तीन लाख साल पुरानी। तो ऑप्शन आपके सामने लिए हुए हैं, आपको बताना है इसमें राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर इसमें चीन होगा, चीन से प्राप्त की गई। तो सभी क्वेश्चन आज के हो चुके हैं। कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन का आंसर लिख के बताइएगा क्या हमने पूछा है। तब तक मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में। क्लास अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए जाइएगा, और अगर पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Tata and bye bye.